प्रयागराज के धरंपुर, चोकी थाना थर्वई के तहत आता है, यहां के स्थानिय मच्छुआरे अपनी रोजी रोटी के लिए गंगा नदी में उतरते हैं। लेकिन आज मौसम ने एक गंभीर मोड ले लिया। करीब दस बचकर तीस मिनिट पर अचानक हुई अतिवरिष्टी और तेज हवाओं के कारण मच्छली पकड़ने गए बारह व्यक्तियों की नाव पानी की तेज लहरों में फंसकर पलट गई। वह सभी नदी की धारा में संघर्ष कर रहे थे। यह सुनना ही भयानक था लेकिन राहत की बात यह थी कि उनकी मदद के लिए तुरंट कारवाई शुरू हो चुकी थी। घटना की सूचना मिलते ही एंडी आर एफ टीम के प्रभारी अनिल कुमार और उप जिलाधिकारी फूलपुर्तपन मिश्रु मौके पर पहुँचे। आसमान में गड़गड़ा हट थी लेकिन एंडी आर एफ और राजस्व विभाग की ततपरता के साथ सभी बारह व्यक्तियों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया। बचाव के बाद उन्हें प्राथमिक उपचार दिया गया। जब उनकी स्थिती स्थिर हुई तो उन्हें घर भेज दिया गया। बचाए गय व्यक्तियों में थे चंगू पैगमबरपुर, अजयपाल पैगमबरपुर, सदाशिव माधवपुर, सुभाश पैगमबरपुर, राजकुमार पैगमबरपुर, विजय पैगमबरपुर, छोटु शिवगड, कलाउं पैगमबरपुर, अवधेश सम्शेर बहादुर पेगंबर पुर, महेश कुमार पेगंबर पुर